हेलो स्वावत है आप सबका ग्यापन अकेडमी में मैं हूँ अमीत कुमार सिंग और आज आपके लिए क्लास 10 का बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक लेकर गया हूँ जो आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी आपके कन्फीजन है सब को दूर किया जाएगा तो उस टॉपिक का नाम है युउक्लीड डिविजन ले legs Java और युउकलीड डिविजन अल्गरित्म है आखिर होता क्या है कृ़ दो देखिकिंग यहां यॉउपिजन लेमा आख कर य उ क्या है यॉपिज सेन को ले करके प्रुमेंट दिया यानि कि पर्मारित कथन दिया है उस पर्मारित कथन को अब करकार का अब लेंग और सब्सक्राइब कोई हम लोग लेमा करते हैं तो या या इंहों लोग दिखतें यह इक्वल यहां सोच करके ज्यादा नहीं होना है यह जो इन्होंने इसको कहते हैं इसमें आपको प्रूब करने की कोई भी जरूवत नहीं है इसको हम कहेंगे लेमा और उन्होंने क्या कि कि यहां यह जो आपका इस्टेटर दिया यह बहुत पहले आप पढ़ चुके हैं आपको साइद याद नहीं है अगर याद भी होगा तो बहुत पहले टीचर आपको डिवाइड पढ़ा होंगे जिसको कहते हैं भाग और भाग पढ़ाते समय बोले होंगे कि सुदता की लीञे हैं आप्या तु से डिवाइड है यहां पर देखेंगे लाप्य इसको सी पसुदाषा कै अगर लोग जेंटेट कि पीसलो जोड़ते हैं तो उसके बाद से डिविदेंट मिलता है और उसफर्मूला मारा लगा जयता है उसी फर्मूला मारेकी तो ाहही तो पूबं स्टेटमेंट है यहाँ पे जो है वो डिविडेंट का काम करेगा यहाँ पे जो क्यों काम करेगा और यहां पे तरीके से लिखे हैं और यह हम लोग नहीं यह यूकलिड ने इसको डिविजन को जाच करने के लिए इनौने यह स्टेटमेंट दिया है अब एक चीज उन्हों ने और कहा है यहाँ ध्यान दिजियेगा उन्होंने कहा है 0 जो होता है बड़ा और बराबर होता है किसे बी से सोरी आर से और आर बड़ा होता आने कि बी आर से बढ़ाता है यह स्टेटमेंट क्या कर रहा है थोड़ा सा इस पर हम लोग जान देगे यानि कभी भी देखिएगा जो यहां पर के रिमाइनडर है वह हम यूअ होगा और नहीं तो जीरो से बढ़ा होगा लेकिन हां यहां वी से कभी भी चोटा होगा इस से तो और यहां पर होगार यह तो रिमाइंडर छोटा होगा अगर यह बड़ा होता है तो यहां पर डिवाइड आपका कम्प्लेटली पूर रूप से डिवाइड नहीं हो पा रहा है इसलिए इस्टेटमेंट इन्हों ने दिया अब यहां ध्यान देंगे हम लोग कि जैसे कि हम बता चुए यूपली डिविज जैसे लेका हैं और बोले कि दो सभी इन नमबर को डिवाइड करता है तो यह मेरे अगर माने आप तो यह प्रकार का स्वेट्मेंट हो गया हम बोल दिया है कि आणी हो रहा हो तो तो वह स्टेटमेंट के जरीए ही हो रहा है वैसे ही स्टेटमेंट सिर्फ दिया गया इसके जरी आप बहुत सारे कुश्चन बना सकते हैं अब यहां बात करते हैं हम लोग यूकलीड डिवीजन यह क्या होता है तो यह परकार का बीधी है या बीधी एसीफ निकालने की यह ब करके सब्सक्राइद है और जितने भी प्रोसेस शीयव निकालने में लगाए उस सारे प्रोसेस को तीन चार्स जितना भी लगए हुआ सारे प्रोसेस को हम लोग काते हैं आड़ित्मregalinka की हैसे उसको हम लोग डिवीजन मेथरी का सकते हैं यहां ध्यान देते हैं के अगए अगर हमको इन दंकालना पहलए 6 14 दोनों बसीक्तों केस्ट कितना होता है तो कैसे निकालेंगी इस परियोग करें सबसे पहले हो डिवाइड का परियोग कुरें यानि कि दोनों कर दो MEMBER रखते हैं और फिर एक बार डिवाइड करते हैं तू थ्रीजा शेट यहां पर पूर्ण रूप से कड गया जैसे हमारा रिमांडर 0 हो जाता है तो जो पूसेंड वशता है वह ही को सेंड हमारा एंसर हो जाता है यह जाता है यह जो जाएगा तो अब यह जो डिवाइड है इसको हम इस प्रोसेस में लिखेंगे जो भी यह जैसे हम पीशे बता चुके हैं वैसी इसको सेम इस पर सजाना है देखिए हम सजाते कैसे हैं यह था यहाँ पे डिविडेंट यानि कि 14 हम लिख देते हैं उसके बाद भी क्या था तो भी हमारा काम कर रहा था यानि कि 6 और यह मल्टिप्लाई कोशेंट से होता है यानि कि 2 से होगा और इसमें अब इस प्रोसेस को तब तक हम लोग दूर आते रहेंगे जब तक की नीचे जीरो नहीं आयाता है जैसे नीचे यानि कि रिमाइंडर में जीरो आ जाएगा तो उसका कोशें कोशेंट जो होता है वही सिएफ हो जाता है ये सब और प्रोसे से यहां पर डिवाइंडर का काम कर रहा है और यहां पर लोग देखे कि रिमाइंडर हो गया जीरो तो इसका जो डिवाइंडर होगा वही इसका ACF हो जाएगा और यही method होता है Euclid Division Algorithm तो I hope कि यह वीडियो काफी अच्छा से समझ लाया होगा तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही और अगले वीडियो में फिर मिलेंगे अगले टॉपिक लेकर तब तक के लिए बाए बाए